नमस्कार, मैं सुरेंद्र श्रीवास्तव Loknaad से। डालते हैं आज की खास खबरों पर नजर।
Gwalior शहर में मानो कि यातायात व्यवस्था नाम की कोई चीज ही नहीं रह गई है। पूरा शहर यातायात के नाम पर अस्त व्यस्त देखा जा सकता है। इसका जीता जागता उदाहरण शहर के मुख्य मार्गों पर और चौराहों पर देखा जा सकता है। लेकिन पुलिस के आला अफसर या फिर कोई अन्य मंत्री शहर में आ जाए और वह जिस मार्ग पर निकले उस मार्ग पर ट्रैफिक व्यवस्था चाक चौबंद देखने को मिलती है। फिर कहना ही पड़ता है कि क्या व्यवस्था है। Gwalior पुलिस समस्या से ग्रस्त है और उसे संभालने वाले ट्रैफिक कर्मचारी चौराहे पर यदा कदा ही नजर आते हैं। लगता है जैसे पुलिस कर्मियों का शहर में अकाल पड़ गया हो। तो वहीं जब बात चालान काटने की आती है तो शाम होते ही एक नहीं 10 से 12 पुलिसकर्मी शानो शौकत के सामने वाले कॉर्नर पर या किसी अन्य अंधे मोड़ पर होकर चालान वसूल करते नजर आते हैं। लेकिन आज लगता है सूरज कहीं और से निकला है। इसलिए एडीजी साहब जब परेड के कार्यक्रम में शामिल होने सुबह-सुबह निकले तो पूरा पुलिस महकमा सड़कों पर नजर आया। जिस भी शहरवासियों ने सुबह-सुबह का यह नजारा देखा तो वह बरबस ही कह उठा कि काश ऐसी यात्रा व्यवस्था का लाभ आम जनता को रोज मिले।
ऐसे ही इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम्स को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही आप हमारे फेसबुक पेज व अन्य सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से भी जुड़ सकते हैं।